हेलो वीवर्स बेलकुम बैक टू माई चैनल आज की वीडियो है कक्षा आठमी पर विशे है हमारा पर्यवर्ण अधियान और इसका उप विशे रहेगा बीच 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 तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले रहेगा समान्य एवम विशेस्ट उदेशे समान्य उदेशे में जो हमारे समान्य उदेशे हैं जो विशे से समद्धी जो उदेशे हैं वो रहेंगे जैसे बच्चों में विशे वस्तू के प्रतीरुची उत्पन करना उनमें तारकी कैवं बोधी शक्ति का विकास करना या फिर बच्चों को विशे वस्तू समद्धी जानकारी देना उसके बाद है विशिष्ट उदेश्य विशिष्ट उदेश्य में बच्चे वीज को परिवाशित करने में समर्थ होगे विशिष्ट उदेश्य में जो हमारा उपविश्य है उससे रिलेटर जो उदेश्य रहते हैं वो यहां पर आएंगे तो उसके बाद आ उसके बाद है विशे वस्तु का सरल लिकरन तो इसमें विशे वस्तु को सरल बिनाने के लिए छातरा ध्यापिका उन्हें बीज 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 सम्मंदी जानकारी देगी साथ ही शीक्षण सहाइक समगरी का उपयोग करेगी जैसे श्यामपट चाक जाडन संकेतक आदी उसके ब बच्चे की प्रिविश नौलजच का टेस्ट करेंगे उसके बाद प्रस्थुत करन देगे जो भी लेसन है उसे प्रस्थुत किया जाएगा तो इस तरह से इस लेसन को प्रस्थुत किया जाएगा आप यहां पर स्क्रीन शॉर्ड ले सकते हैं मैं इस पे फोकस करते हूँ तो इस तरह से जो भी लेसन आप पढ़ाएंगे उसका प्रस्तुति करन करेंगे यहां पर उसके बाद इसमें आप मिनियेचर भी लगा सकते हैं तो मिनियेचर के लिए या डैमो बोल सकते हम जिसे हम तो बीच बीच का मिनियेचर इस तरह से आप बना सकते हैं आप एक बीच उसका अंकूरन दिखा दिये उसका परागन अंकूर इस तरह से दिखाकर बना सकते हैं और इसी काप चार्ट भी बना सकते हैं कक्षा आठमी के लिए है यह तो प्रेजंटेशन आपने प्रस्तुति करन देदी है उसके बाद आप लैक बोर्ड वर्क करेंगे तो जो श्यामपट कारे है उसमें आप जो मेन मेन आपकी लाइन से वो लिख देंगे आप तो बीज बीज सबसे पहले आप उपविशय का नाम लिखेंगे उसके बाद जो मेन हैडिंग्स हैं वो लिख देंगे उसके बाद है समू निर्मान तथा समूहों को दिया गया कार है तो इसमें जो चातरा दिहापिका है वो बच्चों के समूहों का निर्मान करेगी बच्चों को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर देगी दो समुहों में डिवाइड करेगी और दोनों समुहों से कुछ एक प्रशन पुछेगी जो लेसन से जो रिलेटर प्रशन है वो पुछेगी एक एक गुरुप से दो दो प्रशन यहां पर पूछेगे हैं तो जैसे जो समुह एक है उससे पुछा तुमने कौन-कौन सी चीजें अ रिक्षिन करेंगे जब अपने कारे में व्यस्त होंगे उसके बाद समुहों के प्रदत कारे का एकतरी करन तो इसमें जो भी समुहों को कारे दिया गया था जो उनसे प्रशन पूछे थे उनके उत्तर लिये जाएंगे तो इस तरह से बच्चे जो भी उत्तर देंगे उनका ए किे लिए जायाएं तो सबसे एंड में देंगे Himg Studi मुल्यांकन करने के बाद वच्चे को ग्री कारी दीए जायाए ग ग्री कारे में आप दो या रहिक प्लेशन पूछ सकते हैं या तीन के पांच प्लेशन आप इस mentality से पोछ सकते हैं तो यह रहा ग्रिह कारे, ब्लैक बोर्ड उसमें लिखेंगे आप इसको, तो चातर अधियाप का चातरों को निमन ग्रिह कारे देगी, आज की पीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।